गुड आफ्टरनून एवरीवन, मेरा नाम अदिति है और मैं हैंडराइटिंग की टीचर हूँ। आज मैं Day5 की वीडियो बना रही हूँ। Day5 की वीडियो से पहले मैं Day4 एक बार रिवाइज़ करना चाहती हूँ। रिवाइज़ करने के से जो भी डाउट्स हैं या जो भी पॉइंट्स हैं वो एक बार फिर से वापस से रिफ़्रेश हो जाएंगे। हमने सारे small letters A to Z हमने किए, जिनमें सारे कर्व्स के भी लेटर्स हैं, standing line, sleeping line, slanting line, upper case, lower case, सारे लेटर्स को मिक्स करके हमने सारे लेटर्स ए टू ज़ी तक हमने कंप्लीट किए हैं। आज मैं Day5 में सारे कैपिटल लेटर्स बता रही हूँ, बट कैपिटल लेटर्स को भी हम दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। जैसे हमने प्रीवियस क्लास में सारे स्मॉल लेटर्स के लिए जो फंडा किया है वही फंडा हम कैपिटल में भी कर, करने वाले हैं। जैसे मैं बता रही हूँ, मैंने रफली ए टू जी लेटर्स को लिखा हुआ है, बट इसे डिवाइड हम लाइंस, जितने लाइंस वाले लेटर्स हैं उनको हम डिवाइड कर रहे हैं। जैसे A, E, F, H, I, K, L, M, N, T, V, W, X, Y and Z, ये सारे या तो स्टैंडिंग लाइन है, स्लीपिंग लाइन है, स्लैंटिंग लाइंस हैं। तो पहले लाइंस वाले सारे लेटर्स, लाइंस वाले टोटल 15 लेटर्स हैं। 26 में 15 लेटर्स सिर्फ लाइंस के लेटर्स हैं, तो हम इसे पहले बनाएंगे, then उसके बाद जो कर्व्स के लेटर्स हैं या और भी पैटर्न्स के लेटर्स हैं हम उसको इसके बाद करेंगे। बट लाइंस, लेटर्स सब कुछ की शुरुआत करने से पहले मैं आपको फिर से कह रही हूँ, सारे लाइंस, स्ट्रोक्स, स्लिपिंग, स्टैंडिंग सब कुछ की प्रैक्टिस करने के बाद ही आप अपने लेटर्स को शुरू करें। लेकिन सबसे पहले सारे पैटर्न्स, लाइंस की प्रैक्टिस ज़रूर से करें। चलिए बताती हूँ। सबसे पहले लिखेंगे कैपिटल ए। कैपिटल ए लिखने का तरीका, रेड लाइन से लाइन को थोड़ा स्लैंट नीचे की तरफ लाएंगे, वापस पेंसिल को रिवर्स करते हुए वापस रेड लाइन से लाइन को नीचे की तरफ लाएंगे और बीच में इस लाइन पे हमको कट लगानी है। मैं फिर से ए बता रही हूँ, रेड लाइन से मिडिल लाइन तक स्लैंट लाइन को लानी है, पेंसिल को रिवर्स करते हुए रेड लाइन तक ले जाएंगे, फिर लाइन को वापस नीचे की तरफ लाएंगे और बीच में इसे कट लगानी है, लेटर ए, कैपिटल ए।
ए के बाद ई ई सीधे सीधी लाइन बनानी है रेड लाइन से मिडल लाइन तक। नीचे लाइन स्लिपिंग बनाएँगे, बीच की लाइन इस लाइन से थोड़ी छोटी बनेगी और ऊपर की लाइन और ये लाइन दोनों बराबर हम बनाएँगे। E three sleeping lines and one standing line. E capital E मैं फिर से बता रही हूँ, रेड लाइन से मिडिल लाइन तक लाइन को सीधी लाएँगे, नीचे इससे टच करते हुए स्लीपिंग लाइन बनाएँगे, बीच में भी एक मिडिल लाइन, लेकिन इससे छोटी लाइन बनानी है और ये ऊपर रेड लाइन को भी स्लीपिंग लाइन बनानी है। इस लाइन और इस लाइन को हम बराबर ही लेके चलेंगे, capital E. Then F, F में भी हम रेड लाइन से मिडिल लाइन तक लाइन सीधी लाएँगे, पेंसिल को रिवर्स लेकर जाएँगे, लाइन रेड लाइन में हमें स्लीपिंग लाइन बनानी है और ये मिडिल लाइन को इस लाइन से छोटी बनानी है, एफ, कैपिटल एफ। मैं फिर से बता रही हूँ, रेड लाइन से मिडिल लाइन तक लाइन को स्ट्रेट लानी है, वापस पेंसिल को रिवर्स करते हुए लाइन स्लिपिंग बनानी है, रेड लाइन पे स्लिपिंग लाइन बनानी है, मिडिल लाइन पे भी एक लाइन बनानी है, बट इस लाइन से ये लाइन छोटी बनानी है। F. Then capital H, standing line, straight standing line, pencil को रिवर्स ले जाएँगे, मिडिल लाइन में लाइन बनाएँगे, then pencil को वापस ऊपर लेकर और उसी पेंसिल को वापस नीचे लेकर के आना है एच। मैं फिर से बता रही हूँ, लाइन को रेड लाइन से मिडिल लाइन तक लाइन सीधी लानी है, रिवर्स ले जानी है, बीच में रुकना है हमें, लाइन को स्लीपिंग बनानी है, लाइन वापस ऊपर हाफ कट होगी, then उसी लाइन को वापस रिवर्स नीचे लाएँगे, capital H. I, capital I, capital I छोटी लाइन बनाएँगे रेड लाइन पे, फिर स्ट्रेट लाएँगे मिडिल लाइन में, फिर नीचे लाइन छोटी बनाएँगे। आई, मैं फिर से बता रही हूँ, ऊपर स्लीपिंग छोटी लाइन बनाएँगे, नीचे स्ट्रेट लाएँगे, नीचे भी लाइन छोटी बनाएँगे। बहुत बार ये भी आप देखोगे कि ऊपर की लाइन छोटी होती है और नीचे की लाइन थोड़ी बड़ी होती है। आप ये भी लिख सकते हो, इस भी तरीके से लिख सकते हो। और अगर आप दोनों लाइन को बराबर डिवाइड कर रहे हो, ऊपर की लाइन छोटी और नीचे की भी लाइन छोटी, तो कोई नहीं, ये भी तरीका है, आप ऐसे भी लिख सकते हो। आई, कैपिटल आई। आई के बाद फिर लाइंस वाले लेटर्स हैं के।
के स्ट्रेट लाइन बिल्कुल रेड लाइन से मिडिल लाइन तक, फिर एक और लाइन बनानी है, स्लैंट बनानी है, इन दोनों लाइन के बीच में स्लैंट बनानी है और इस स्लैंट लाइन के ऊपर से दूसरी स्लैंट लाइन बनानी है के, लेटर्स के। फिर से बता रही हूँ, रेड लाइन से मिडिल लाइन तक लाइन को स्ट्रेट बनानी है, लाइन ऊपर से स्लैंट लानी है हाफ, और इसी स्लैंट लाइन पे हमें नीचे की तरफ एक और स्लैंट लाइन बनानी है K, capital K. Letter L, L standing line red line से मिडिल लाइन तक लानी है और नीचे एक स्लिपिंग लाइन बनानी है लेटर एल। मैं फिर से बता रही हूँ, रेड लाइन से मिडिल लाइन तक लाइन लानी है और फिर स्लिपिंग लाइन बनानी है लेटर एल। एल के बाद एम। एम बहुत लोग ऊपर से भी नीचे लाते हैं लाइन को, बहुत लोग नीचे से भी लाइन को ऊपर लेकर जाते हैं। मैं एक एक करके आपको ये दोनों तरीका बताती हूँ। स्टैंडिंग लाइन ऊपर से लाइन जब नीचे ला रहे हैं तो लाइन को वापस रिवर्स लेकर जानी है ऊपर, फिर स्लैंट बनानी है, फिर दूसरे तरफ भी स्लैंट बनानी है और फिर लाइन को वापस नीचे की तरफ लानी है। मैं आपको फिर से बता रही हूँ, अगर हम इसकी शुरुआत नीचे से कर, करेंगे तो हम कैसे एम बनाएंगे। नीचे से लाइन को ऊपर लेके जाएंगे, फिर नीचे लाएंगे, फिर ऊपर लेकर जाएंगे और फिर लाइन को नीचे लेकर आएंगे एम। मैं फिर से बता रही हूँ, लाइन को नीचे से ऊपर लेकर जाएंगे, फिर इसे स्लैंट बनाएंगे, फिर एक और स्लैंट बनाएंगे, फिर लाइन को नीचे लेकर आएंगे एम, कैपिटल एम। एम के बाद एन। एन अगर हम ऊपर से शुरुआत कर रहे हैं तो रेड लाइन से मिडिल लाइन तक लाएंगे, पेंसिल को रिवर्स लेकर जाएंगे, फिर स्लैंट बनाएंगे, फिर सीधी लाइन बनाएंगे एन। अगर हम इस इसे भी नीचे से अगर बनाते हैं तो नीचे से ऊपर लेकर आएंगे, फिर हम स्लैंट बनाएंगे, then वापस से हम स्ट्रेट बनाएंगे एन। मैं एक बार एन और बता रही हूँ, नीचे से जब शुरुआत अगर हम करेंगे तो नीचे से लाइन को ऊपर लेकर जाएंगे, फिर स्लैंट बनाएंगे, फिर नीचे से लाइन को ऊपर लेकर आएंगे एन, कैपिटल एन। एन के बाद टी, टी ऊपर छोटी स्लीपिंग लाइन बनानी है और बिल्कुल मिडिल में आकर के लाइन को नीचे स्ट्रेट लेकर आनी है रेड लाइन से ये मिडिल लाइन तक। टी कैपिटल टी मैं फिर से बता रही हूँ स्लीपिंग लाइन बनाएँगे और इसे लाइन को बिल्कुल सीधी नीचे लेकर के आएँगे कैपिटल टी कैपिटल टी के बाद वी वी स्लैंट लाइन है, दोनों तरफ़ ऐसे स्लैंट बनना है। मैं फिर से बता रही हूँ, रेड लाइन से मिडिल लाइन तक स्लैंट बनानी है, then नीचे से वापस लाइन को ऊपर लेकर जानी है वी. मैं एक बार और बता रही हूँ, रेड लाइन से मिडिल लाइन तक स्लैंट बनानी है और वापस इस लाइन को नीचे से ऊपर लेकर के आनी है कैपिटल वी. वी के बाद कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू भी एम से जस्ट ऑपोजिट आप मानो। रेड लाइन से नाइन लाइन को नीचे लाएँगे, फिर लाइन को वापस ऊपर लेकर जानी है। रेड लाइन तक फिर लाइन को वापस नीचे लेके आनी है, फिर लाइन को वापस ऊपर लेकर जानी है। मैं फिर से बता रही हूँ, रेड लाइन से मिडिल लाइन तक लाइन को सीधी लानी है, लाइन नीचे से वापस ऊपर स्लैंट जानी है, फिर ऊपर से नीचे लाइन स्लैंट आनी है, फिर नीचे से ऊपर जानी है। है स्ट्रेट। ये चीज़ मैं आपको बता रही हूँ, एम में भी ये चीज़ सेम करना है और डब्ल्यू में भी ये चीज़ का ध्यान रखना है हमें कि ये दोनों सेक्शन इक्वली डिवाइड होनी चाहिए, ना किधर भी बड़ी ना किधर भी छोटी। डब्ल्यू के बाद एक्स, एक्स भी स्लैंट लाइन है बट ये लाइन एक दूसरे को क्रॉस करते हुए एक्स। मैं फिर से बता रही हूँ, रेड लाइन से मिडिल लाइन तक आनी है, लाइन को दूसरी लाइन को भी रेड लाइन से मिडिल लाइन तक आनी है, बट ये दोनों एक दूसरे को क्रॉस करते हुए लिखना है लाइन एक्स। एक्स के बाद कैपिटल वाई, ये रेड लाइन से मिडिल लाइन तक लाइन को स्लैंट लानी है, फिर दूसरी लाइन इसको टच करते हुए रेड लाइन से मिडिल लाइन तक आनी है, ये भी लाइन स्लैंट ही होगी। मैं फिर बता रही हूँ, रेड लाइन से मिडिल लाइन तक लाइन स्लैंट आनी है, दूसरी जो लाइन बनेगी वो रेड लाइन से मिडिल लाइन तक आएगी, बट यहाँ लाइन को टच करते हुए इस लाइन को भी स्लैंट ही बनानी है। Z, capital Z, sleeping line, slanting line, sleeping line. मैं फिर से बता रही हूँ, sleeping line, slanting line, sleeping line.
जी का वापस वही तरीका है, ये दोनों बिल्कुल बराबर लाइन के होनी चाहिए, लाइन से बाहर नहीं, लाइन के अंदर नहीं। जी ये सारे लेटर्स जो हमने आज बनाए हैं, ये सारे जितने भी लाइंस के लेटर्स होते हैं, ये सारे कैपिटल लेटर्स हैं। नेक्स्ट क्लास में मैं कैपिटल के जितने कर्व्स हैं, जितने शॉर्ट जो भी पैटर्न है, जो भी तरीका है, चाहे वो सर्कल हो, चाहे वो कर्व्स हो, हाफ कर्व्स हो, फुल कर्व्स हो, जो भी हो, वो मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगी। जब तक के लिए ये सारे लेटर्स की हम प्रैक्टिस करेंगे। इवन Day5 की भी हम प्रैक्टिस करेंगे। Day5 की भी प्रैक्टिस हम इसलिए मैं करने कह रही हूँ कि अभी हम बस सिर्फ लेटर्स लेटर्स सीख रहे हैं, बट जब हम आगे वर्ड्स पे आएंगे, जब दो लेटर तीन लेटर के जब छोटे-छोटे वर्ड्स बनाएंगे तो उसमें हमें दोनों ही चीज़ लेकर चलना होगा। लेटर्स के शुरुआत कैपिटल से भी होंगे, स्मॉल से भी होंगे, इवन दोनों ही होंगे, मिक्स्ड होंगे, स्मॉल एंड कैपिटल बोथ। तो हम सारे रिवीजन को अच्छे से करेंगे, प्लस जितने भी पैटर्न हैं उनकी भी प्रैक्टिस हम करेंगे। कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन माइंड में हो, हम मुझे कमेंट करें, मेरे से क्वेश्चंस करें, सारे डाउट्स क्लियर करें। बट, बट मैं फिर से कह रही हूँ, बिना प्रैक्टिस के परफेक्शन नहीं आएंगे, इसलिए प्रैक्टिस ज़रूर से करें। रोज़ के हाफ एन आवर टाइम निकाल कर अपनी हैंडराइटिंग पे प्रैक्टिस ज़रूर से करें। और मैं एक चीज़ और बता रही हूँ कि हम अब तक पेंसिल से प्रैक्टिस कर रहे थे, एक दो क्लास के बाद हम वापस अपने पेन पे आ जाएंगे और ये फोर लाइन की कॉपी के को रिप्लेस करते हुए हम टू लाइन की कॉपी पे प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि मेनली हमें टू लाइन की कॉपी पे ही लिखनी होती है। बट ये शुरुआत के टाइम में हम फोर लाइन इसलिए करते हैं ताकि ये जो सारे लाइंस जो हैं, जो लाइंस कैसे शुरू हो रहे हैं, कहाँ से शुरू हो रहे हैं, कहाँ तक होने हैं, इनके डाउट्स क्लियर करने के लिए हम फोर लाइन की कॉपी करते हैं। इवन स्पीड भी कैसे बनानी है मैं उसके भी बारे में आपको आगे बताऊंगी। मेरे वीडियो को पूरा देखें, डे वन टू डे टेन के ये पूरे प्रैक्टिस सेशन को आराम से देखिए। घर में बैठे ही आप अपनी राइटिंग इम्प्रूव कर सकते हैं बिना आपको किसी भी तरीके से कोई भी पेमेंट देने के बजाय। आराम से घर पे बैठ के प्रैक्टिस करिए, थोड़ा टाइम निकाल लीजिए, आपकी राइटिंग खुद ब खुद इम्प्रूव हो जाएगी। वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को सब्सक्राइब करिए ताकि आगे वीडियो के बारे में आपको नोटिफिकेशन पहले से मिल जाए। Thank you so much.